हुआ हुआ है अधा दोस्तों आज हम बात करने जा रहा है मारूती सुजू की स्विफ्ट के बारे में दोस्तों स्विफ्ट आपने देखा होगा जब से इसको लॉंच किया था मारूती सुजू की ने जब से लेके आज तक चरी से हर एक तरीके से कम्प्लीटली इंडिया के इसाब से बेस्ट साबित हुई है पर दोस्तों इसमें हर एक तरह का शेफटी फिचर्स होने के बाद भी इसकी रेटिंग 3.3 या जब भी इस गारी का एक्सिडेंट होता है तो इसमें दिये गए शेफ होने के बावजुद भी यह गाड़ी सेफ नहीं है दोस्तों अगर इसके क्रेश टेस्ट की बात करें तो इसको 3 स्टार्स मिले हैं इसके बाद अगर मैं बात करूं तो दोस्तों अगर इस गाड़ी का अगर आपका कोई ived major accident होता है याप जाधा Saturday में अगर इसका accident होता है तो इसका इसन ये है कि इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी कंजोर है दोस्तों बिल्ड क्वालिटी काफ़ी कंजोर होनें के बाद भी इसमें अब्लों आपको मिलेंगे इसमें आपको सेफटी में कर नाम पर मेंस इसका काफी अच्छा है इसका एवरेज अच्छा है 2018-2017 में बेस्ट कार ओप दे एर भी रही है पर दोस्तो इसका जो स्विफ्ट का नया मोडल है इसमें जैसा कि मैंने आपको बताया सारे सेफ्टी फीचर्स होने के बाद भी इसको 3-star rating मिला है जो की build quality कमजोर होने की वज़े से आपको काफी जादा मुसीबतों का सामना करना पर सकता है तो दोस्तों मेरा आपसे निमेदन यही है कि आप अगर नया स्विफ्ट का मोडल ले रहे हैं तो क्रपया उसे ना लें क्योंकि यह गाड़ी बहुत ही जादा हलके material से बनाई गई है अगर आप चाहते हैं कि आपको स्विफ्ट ही लेना है तो दोस्तों कोई भी used car आप ले सकते हैं कोई भी पुरानी car आप ले सकते हैं स्विफ्ट का आप 12, 13, 14, 15 जिस भी तरेका का मोडल ले सकते हैं बट दोस्तों मेरा आपसे निवेदन यही है के स्विफ्ट का जैसा कि आपको फोटो में दिख पा रहा होगा यह वाला जो नया मोडल है आप इसे क्रपया करके ना लें उसका reason जैसा कि मैंने आपको बताया इसमें 100% safety features हैं बट safety features होने के बाद भी यह गाड़ी आपके लिए safe नहीं साबित होगी तो दोस्तों जैसा कि अभी दिवाली नवरात्री का समय चल रहा है आप लोगों काफी गाड़ी अल लेनी होगी यह हो सकता है आप अपनी used car देके नहीं लें यह हो सकता है आपका नहीं लेने का प्लान जो भी चल रहा हो तो मेरा आपसे निवेदन यही है कि आप मारुती Suzuki Swift के नए model को डिजायर की बात नहीं कर रहा हूं Swift के नए model को आप प्रिफर ना करें क्योंकि यह गाड़ी आपके इंडिया की रोडस के हिसाब से सेफ बिल्कुल भी नहीं साबित होगी तो दोस्तों उमीद करता हूं कि यह आपको पसंद आया होगा आप इसे लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें आप मुझे Instagram पर भी फोलो कर सकते हैं Facebook पर भी फोलो कर सकते जिसका की लिंक में आपको नीचे शो कर दूंगा इसके अलावा दोस्तों अगले कौन से टोपिक पर आप मेरे वीडियो देखना चाहते हैं वो भी आप मुझे कमेंट बोक्स में बता सकते हैं तो मिलते हैं अगले वीडियो में थेंक्यों